शंघाई में चीन के सबसे घातक covid 19 के प्रकोप ने फिर से देश के आधिकारिक आंकड़ों पर सवाल खड़े कर दिए हैं। हालाँकि चीन में कोविड की वजह से हो रही मौत के आंकड़े हाल ही में बढ़े तो हैं, पर बाकी देशों की तुलना में बेहद कम हैं। मार्च की शुरुआत में covid 19 के संक्रमण बढ़ने के बाद से शंघाई ने एक महीने से ज्यादा समय तक किसी की भी covid 19 से मौत होने की बात स्वीकारी नहीं है, लेकिन पिछले 11 दिनों में अचानक मौतों का सिलसिला वहां शुरू हो गया है। सवाल ये उठता है कि चीन में कोविड के चलते मौतें हो रही हैं और पिछली कोविड लहरों की तरफ देखें तो इस दफ़ा भी उसी तरह से चीन पर कोविड केस और उनसे हो रही मौतों के डेटा पर स्पष्ट जानकारी छुपाने का आरोप लग रहा है। तो आखिर चीन ऐसा क्यों कर रहा है? आज आपके साथ इसी बाबत कुछ जानकारी हम साझा करेंगे। Zee Hindustan के साथ आप जुड़े हैं और मैं हूं अल्पना। चीन के 25 मिलियन की आबादी वाले शंघाई शहर की बात करें तो शहर में 17 अप्रैल से अभी तक दो लोगों की मौत कोविड से होने की पुष्टि हुई है और संक्रमण के 5 लाख मामले सामने आए हैं। वहीं हांगकांग में फरवरी के बाद से 9000 से ज्यादा मौतें दर्ज की गई हैं। चीन की 7.4 मिलियन आबादी में से लगभग 1.2 मिलियन आबादी कोरोना की चपेट में गंभीर तौर पर आ चुकी है। मामलों की असामान्य रूप से बढ़त के कारण शंघाई में कोविड संख्या भी अंतर्राष्ट्रीय ऑब्जर्वर्स को हैरान और परेशान भी कर रही है। covid 19 पहली दफा 2019-20 के दरमियान चीनी शहर वुहान से उभरा और आधिकारिक तौर पर चीन में इसकी पहली लहर में लगभग 4600 मौतें हुई। ज्यादातर मौतें वुहान और आसपास के हुबई प्रांत में दर्ज की गई थी उस वक्त। ऐसा कई देशों के प्रतिनिधि समेत कई वैज्ञानिकों ने भी दावा किया था कि चीन के पहली लहर के दौरान जारी किए गए आंकड़े और हकीकत कोसों दूर हैं। चीन ने पहली दफा 1 जून 2020 में देश में हुई मौतों के आंकड़े जारी किए थे, जिसमें यह कहा गया था कि चीन में कोविड से मरने वालों की संख्या तकरीबन 4600 तक है। वहीं कई मीडिया रिपोर्ट्स का यह दावा था उस वक्त कि अकेले वुहान में ही 36,000 लोगों ने पहली लहर के दौरान ही दम तोड़ दिया था, जो आधिकारिक आंकड़े से 10 गुना कहीं ज्यादा था। कुछ विशेषज्ञों का कहना है कि शंघाई की कम मृत्यु संख्या अंडर रिपोर्टिंग पैटर्न का एक हिस्सा भर है। शंघाई में स्थानीय सरकार द्वारा जारी किए गए आंकड़ों पर अगर हम भरोसा करें तो इस दफा कोविड संक्रमण की चपेट में ज्यादातर युवा वर्ग आया है। वहीं एक रिपोर्ट ये बताती है कि 20 अप्रैल तक हांगकांग में 27% की तुलना में पॉजिटिव मामलों का केवल पांचवा हिस्सा 60 साल से ज्यादा उम्र वाले संक्रमित लोगों का था और दोनों ही शहरों में होने वाली मौतों में से ज्यादातर बुजुर्ग बगैर टीकाकरण वाले हैं और जो पहले से ही स्वास्थ्य समस्याओं से जूझ रहे थे।
लेकिन अब विशेषज्ञ अब तक चीन में कोविड से हुई मौतों के बारे में क्या मान रहे हैं, तो जरा इस पर भी आप गौर फरमाएं। तो मैं ही वॉशिंगटन विश्वविद्यालय के एक पैथोलॉजिस्ट हैं जो 2020 की पेंडेमिक स्टडी का एक हिस्सा रहे हैं। उनका यह कहना है कि चीन ने आंकड़े छिपाए हैं। चीन द्वारा जारी किए गए जो आंकड़े थे उनमें उनमें पारदर्शिता की कमी है। ट्रांसपेरेंसी ना होने से चीन में हुई मौतों का आंकड़ा पता करना बेहद मुश्किल है और ये आंकड़े हकीकत में काफ़ी ज़्यादा हैं, जबकि चीनी सरकार और राज्य के मीडिया ने उन दावों को बार बार खारिज किया है कि देश में कोविड से हुई मौतों को कम रिपोर्ट किया गया है। इस बीच अगर शंघाई की बात करें तो यहाँ के नगर स्वास्थ्य आयोग के उपनिदेशक हैं जाओ डैंडन ने ये जानकारी दी है कि शहर में 60 साल या उससे ज़्यादा आयु के लगभग बासठ फीसदी लोग अब तक पूरी तरह से वैक्सीनेटेड हैं ही नहीं। हालांकि 60 साल से ज़्यादा उम्र वाले कुल 38 फीसदी बूस्टर शॉट ले चुके हैं। कुल मिलाकर शंघाई के सबसे बड़े अस्पताल डोंगहाई एल्डरली केयर हॉस्पिटल में रोगियों के रिश्तेदार ये मानते हैं कि covid 19 से संक्रमित लोगों में से मार्च के आखिर और अप्रैल की शुरुआत में लोगों की जान चली गई है। हालांकि लोगों के इस दावे को सरकारी तौर पर किसी ने अभी पुष्ट नहीं किया है और आधिकारिक आंकड़े लोगों के दावों से कहीं जुदा हैं। हालांकि स्थानीय मीडिया तो ये तक कह रहा है कि एक साल पहले की तुलना में मौतों की संख्या यहाँ दोगुनी हो गई है, लेकिन सवाल फिर वही बना हुआ है कि आधिकारिक तौर पर पुष्टि न होने से आज तक ये बताना मुश्किल है कि ज़्यादातर मौतों की वजह क्या रही है। चीन में कोरोना संक्रमण को लेकर और जानकारी आप तक हम आगे भी इसी तरह से लाते रहेंगे। इस खबर पर कुछ कहना चाहते हैं, लिखना चाहते हैं तो कमेंट करिए। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और देखते रहिए ZeeHindustan डिजिटल।